हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल mechaworkstudy पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं provisional certificate के बारे में। दोस्तों आप ही लोगों की डिमांड पे मैं वीडियो लेके आया हूं कि provisional certificate क्या होता है। कुछ स्टूडेंट्स ने हमसे कमेंट बॉक्स में पूछा था कि सर हमें provisional certificate के बारे में बता दीजिए, इसके बारे में हमें पूरी जानकारी नहीं है। तो मैं आपको बताने वाला हूँ provisional certificate क्या होता है, इसका क्या यूज पड़ता है और आपको ये कब और कैसे लेना चाहिए। तो दोस्तों बने रहे वीडियो के अंत तक। अगर आप पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि पॉलिटेक्निक से जुड़ी इन्फॉर्मेशन आपको मैं प्रोवाइड कराता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल हम जान लेते हैं अल्पकालिक प्रमाण पत्र होता क्या है। दोस्तों provisional certificate यानी कि अल्पकालिक प्रमाण पत्र, अल्प प्लस कालिक यानी कि थोड़े समय के लिए। दोस्तों ये सर, वो सर्टिफिकेट होता है जो कि थोड़े समय के लिए आपके सर्टिफिकेट की जगह पे लगाया जा सकता है। जैसा कि दोस्तों इसको क्यों आप लगा सकते हैं सर्टिफिकेट की जगह पे, मान लीजिए आप फाइनल ईयर में अभी हैं और आपका प्लेसमेंट हो चुका है, आपने एग्जामिनेशन दे दिया लेकिन आपका रिजल्ट अभी तक नहीं आया। तो दोस्तों जब आप ज्वाइनिंग के लिए जाएंगे किसी प्राइवेट सेक्टर में तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा और आपका सर्टिफिकेट मांगा जाएगा कि आप दिखाइए आप डिप्लोमा क्लियर हैं कि नहीं क्लियर हैं। तो दोस्तों वहाँ पे आपका रिजल्ट नहीं आया हुआ रहता है तो आप वहाँ पे provisional certificate दे सकते हैं कॉलेज से बनवा करके। दोस्तों न केवल प्राइवेट सेक्टर में बल्कि गवर्नमेंट सेक्टर में भी अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन को देने जाते हैं और आपका एग्जामिनेशन के दौरान डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाता है। एज एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ कि Indian coast guard, Indian coast guard यानी कि भारतीय तटरक्षक का नाम आपने सुना होगा, जो कि डिप्लोमा बेसिस पे एग्जामिनेशन लिया जाता है, यांत्रिक बोला जाता है उसको, इंडियन कोस्ट गार्ड यांत्रिक। तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाता है एग्जामिनेशन के पहले, तो वहाँ पे भी आप अपना provisional certificate दे सकते हैं। केवल वहाँ ही नहीं बल्कि हर एक जगह दे सकते हैं provisional certificate जब तक आपका रिजल्ट आपके पास नहीं आया हुआ है। तो दोस्तों इन द लास्ट आइए हम देख लेते हैं कि provisional certificate आखिर हमारा होता कैसा है और इसको हम कैसे बनवाते हैं। जैसा कि दोस्तों आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, कुछ ऐसा ही होता है अल्पकालिक प्रमाण पत्र। दोस्तों कुछ इसी टाइप का होता है अल्पकालिक प्रमाण पत्र। ये मेरा खुद का अल्पकालिक प्रमाण पत्र है जो कि मैंने कॉलेज से लिया था। आपका कॉलेज का नाम जो है वो टॉप पे रहेगा और आपका यहाँ पे लिखा रहेगा provisional certificate यानी कि अल्पकालिक प्रमाण पत्र, और आपका यहाँ पे प्रमाणित किया जाएगा कि आपका नाम ये है, आपके पिताजी का नाम ये है, आपका लास्ट सेमेस्टर में रोल नंबर कितना रहा है और प्राविधिक शिक्षा उत्तर प्रदेश द्वारा आप डिप्लोमा इस ब्रांच में पास किए हैं और आप जो है प्रथम श्रेणी या फिर द्वितीय श्रेणी में पास किए हैं, वो आपका लिखा रहेगा। और दोस्तों साथ ही साथ ये भी लिखा रहेगा कि आपका आचरण कैसा रहा है, यानी कि कैरेक्टर का सर्टिफिकेट का भी ये काम कर जाएगा। और दोस्तों लास्ट में लिखा रहेगा कि आप छात्रावास में रहे हैं या फिर नहीं रहे हैं। तो दोस्तों कुछ इस टाइप का होता है। और लास्ट में इन द लास्ट जो है यहाँ पे प्रधानाचार्य का सिग्नेचर रहेगा और आपका एच ओ डी का सिग्नेचर रहेगा और आपका स्थान और दिनांक यहाँ पे दिया हुआ रहेगा। तो दोस्तों इस टाइप का कुछ रहता है हमारा provisional certificate. तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि provisional certificate बनवाया कैसे जाता है। दोस्तों provisional certificate बनवाने के लिए आपको कॉलेज पे जाना पड़ेगा। आप कॉलेज पे जाएंगे और आप जो है अपने कार्यालय में चले जाएंगे। दोस्तों कार्यालय में जा करके आप अपना एक एप्लीकेशन लिखेंगे, ठीक है, एप्लीकेशन का सब्जेक्ट डालेंगे रिक्वायरमेंट ऑफ provisional certificate और आपको कहाँ उसका ज़रूरत है उसको मेंशन कर देंगे अपने एप्लीकेशन में। और एप्लीकेशन लिख करके आप अपने प्रिंसिपल के ऑफिस में जाएंगे और उनका सिग्नेचर करवा के कार्यालय में जमा कर देंगे। दोस्तों अपने कार्यालय में जैसे ही यहाँ पे जमा करेंगे तो आपका जो है provisional certificate बनवा करके और प्रिंसिपल से साइन करवा के वो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से जो है अपना provisional certificate बनवा सकते हैं। उम्मीद दोस्तों वीडियो को पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करिएगा।
और दोस्तों अगर आप पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन हमेशा प्रोवाइड की जाती है। Thanks for watching, take care.